प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं 2023-24 के लिए जो जारी किया गया मॉडल पेपर है बोर्ड के द्वारा, उसका सॉल्यूशन। विषय है जीव विज्ञान। ये पेपर जो है 70 नंबर का रहेगा। इसका समय आपको 3 घंटे मिलेगा। बिल्कुल नया पैटर्न है। पिछले साल जो पेपर हुआ था वो पैटर्न बदल चुका था और उससे भी पिछले साल जो पेपर हुआ था वो भी पैटर्न बदला जा चुका था। तो अभी जितने साल आपके पेपर हुए हैं पिछले 3 सालों में, हर बार पैटर्न चेंज किया गया, इस बार भी पैटर्न चेंज किया गया है। और यहाँ पर प्रश्न पत्र के क्या निर्देश हैं इनको जरूर समझ लें आप, क्योंकि ये आसान रहेगा आपको पेपर देने के टाइम में, आपका समय बचेगा। तो इस प्रश्न पत्र में आपको 26 प्रश्न देखने को मिलेगा और सारे के सारे प्रश्न आपको करने करने हैं। इसमें प्रश्न संख्या 1 में जो है 8 बहुविकल्पीय प्रश्न देखने को मिलेंगे, 8 जो कि एक नंबर के रहेंगे। इसमें ऑप्शंस मिलेगा। एक क्वेश्चन जो फर्स्ट नंबर है इसमें 8 बहुविकल्पीय प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे जो एक एक नंबर के रहेंगे, जिसमें 4 ऑप्शंस मिलेंगे, एक को सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको जो अंतिम 2 क्वेश्चन मिलेंगे इस 8 में से, वो 2 प्रश्न जो है आपके असर्शन और रीजन वाले आएंगे, यानी कि अभिकथन कथन कहा जाएगा, उसका एक कारण दिया जाएगा, उसको समझ करके फिर उसमें से 4 ऑप्शन में से एक ऑप्शन को चुनना होगा। इसके बाद जो प्रश्न संख्या 1 में से 10 प्रश्न जो है इसका सही विकल्प चुन करके आपको जो है, ये 8 तो बहुविकल्पीय प्रश्न है और 2 प्रश्न जो है आपके अभिकथन और कारण के, यानी कि पहले प्रश्न में आपको 10 प्रश्न देखने को मिलेंगे जो कि MCQ रूप में रहेंगे। ये सारे के सारे प्रश्न जो है आपको MCQ रूप में देखने को मिलने वाले हैं। इसके बाद जो प्रश्न संख्या 1 जो है इसका प्रत्येक खंड बताया दिया गया, MCQ है तो 1 नंबर का रहेगा, ठीक है। ये सर हर क्वेश्चन 1 नंबर का रहेगा पहले प्रश्न में। इसके 10 छोटे छोटे प्रश्न मिलेंगे, पहले प्रश्न के 10 खंड होंगे। इसके बाद जो प्रश्न संख्या 2 से लेके 5 होगा, प्रश्न संख्या 2 से स्टार्ट होगा 5 तक रहेगा, ये 1 अंक का रहेगा, लेकिन इसमें आपको लिखित उत्तर देने होंगे, ठीक है। इसमें क्या है, आपको उत्तर लिख के बताना होगा, इसमें आंसर्स आपको नहीं दिखाई देंगे, आपको खुद आंसर्स लिखने होंगे। इसके बाद जो प्रश्न संख्या 6 है, 6 से जब आप शुरू करोगे और 15 तक जाओगे तो 6 से लेकर 15 तक 2-2 अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे और इनके भी आंसर्स आपको लिख के देने हैं। इसके बाद जब 15वां क्वेश्चन खत्म होगा तो 16 से लेकर के 23 तक, ध्यान रहे 16 से लेकर 23 तक जो प्रश्न है ये 3 अंकों के प्रश्न रहेंगे। और उसके बाद ये प्रश्न खत्म होने के बाद प्रश्न नंबर 24 स्टार्ट होगा और 24 से लेकर 26 तक जो भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे इसमें सभी प्रश्न 4 अंकों के रहेंगे। कुल अंक जो है 70 हो जाते हैं। इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चंस में आपको अथवा भी मिलेंगे, जो 3 नंबर के हैं उसमें भी 1-2 अथवा मिलेगा, 4 नंबर के प्रश्न में भी एक अथवा मिलेगा और 5 नंबर के प्रश्न में भी आपको अथवा देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इस प्रश्न पत्र में जो है आपको क्या मिलने वाला है और किस तरह का क्वेश्चन पेपर रहेगा। इसको बड़े ध्यान से आपको समझ लेना है ताकि आप जो है अपने एग्जाम टाइम में कोई मिस्टेक ना करें और इस क्वेश्चन पेपर को बड़े तरीके से आपको सॉल्व करना है, बेहतरीन तरीके से, क्योंकि आपके मॉडल पेपर में से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो पिछले साल का मॉडल पेपर मैंने सॉल्व करवाया है, उससे पिछले साल का, तो अगर आप 2021, 22, ठीक है, आप 23 और जो आप 24 का आप देख रहे हैं, ये सभी मॉडल पेपर सॉल्व करते हैं तो आपका जो है 80% जो है यहाँ से मार्क्स आ जाता है। 80 to 90% आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं केवल इन सभी प्रश्न पत्रों से, 21, 22, 23, 24 मॉडल पेपर से। तो आशा करता हूं कि आप समझ चुके होंगे इस बात को। और पहले प्रश्न से हम स्टार्ट करते हैं। पहला जो प्रश्न है इसमें पूछा गया है, मानव में एक महीने की सगर्भता के बाद भ्रूण निर्मित होता है। तो यहाँ पर जब एक महीने का जो भ्रूण होता है, जब गर्भ धारण हो जाता है, तो उस भ्रूण में क्या निर्मित होता है या क्या बनता है वो आपको बताना है, क्या फॉर्म होता है। तो मानव में जब एक महीने का भ्रूण हो जाता है तो उसका सबसे पहले जो है हृदय बनता है, तो हार्ट इसका जो है सही आंसर हो जाएगा, हार्ट। ठीक है, इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे देखिए पूछा गया है एक निसंतान दंपत्ति को GIFT, जिसको गिफ्ट बोलते हैं, नामक तकनीक के माध्यम से शिशु जन्म के लिए सहायता की जा सकती है। इस तकनीक का पूर्ण रूप लिखिए, यानी कि गिफ्ट का आपको पूर्ण रूप लिखना है। तो गिफ्ट को बोलते हैं गैमेट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर। तो यहाँ पर जो है आपका ये वाला ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसकी बात करते हैं। अब इसमें जो है आपका सी पोर्शन देखिए, यानी कि ग पार्ट देखिए। इसे पूछा गया निम्नलिखित में से विषाणु जनित रोग है। विषाणु से जो हमारा रोग होता है यानी कि वायरल डिजीज जो होता है वो कौन सा होता है ये आपको बताना है। ठीक है, तो विषाणु यानी कि वायरस डिजीज जो होता है उससे हमारा पोलियो होता है। ठीक है, पोलियो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, भारत में बायोगैस तकनीक को किस प्रयास के तहत जो है विकसित किया गया, मतलब किसके प्रयास से विकसित किया गया था, कौन कौन सी संस्थाएं जी काम आपने जो संस्थाएं थी उन्होंने कैसे, दो संस्थाओं ने किस तरह से काम किया था, या उन दोनों संस्थाओं का नाम बताइए जिन्होंने बायोगैस डेवलपमेंट में अपना योगदान दिया था। तो वो आपसे पूछ रहा है भारत में बायोगैस तकनीक को किसके प्रयास से विकसित किया गया था। The technology of biogas production was developed in India mainly due to the effort of, तो किसके एफर्ट से किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका भारतीय अनुसंधान संस्थान। ठीक है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान और खादी ग्राम उद्योग आयोग IARI and KVIC। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो इसको आपको टिक कर लेना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया है पुनर्योजक DNA तकनीक को खोजा गया, तो किसके द्वारा खोजा गया है, यहाँ पर ये जो है आपसे पूछा गया। यहाँ पे मिसप्रिंट है क्वेश्चन पेपर में, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये पुनर्योजक जो DNA है इस तकनीक को खोजने वाले थे स्टेनले कोहेन और हर्बर्ट बोयर। तो यहाँ पे जो आपका थर्ड ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाता है, तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पूछा गया परजीनी जीवाणु का उपयोग व्यापारिक स्तर पर उत्पादन में किया जाता है, तो वो कौन सा परजीनी जीवाणु है जिसका उपयोग जो है व्यापारिक स्तर पर किया जाता है, तो वो है मानव इंसुलिन यानी कि ह्यूमन इंसुलिन। यहाँ पे जो है थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया आपसे पारिस्थितिक तंत्र में मनुष्य का पोषण स्तर होता है, तो मनुष्य जो है सेकेंडरी में भी आता है और थर्ड में भी आता है, लेकिन सेकेंडरी में जो है शाकाहारी आते हैं। शाकाहारी जो मनुष्य होगा वो आपका इसमें आ जाएगा, और इसमें जो है शाकाहारी और मांसाहारी, इसमें सर्वहारी आ जाता है। तो हमारा जो है आंसर हो जाएगा इसमें सेकंड ऑप्शन, शाकाहारी हम मानते हैं मनुष्य को, तो शाकाहारी जो है तिर्यक आता है। वैसे तो द्वितीयक और तृतीयक दोनों ही होने चाहिए। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो वो है कॉर्बेट नेशनल पार्क। ठीक है, आपको सभी को पता होगा, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पूछा गया आपसे एसेशन और रीजन का, यहाँ पे कारण दिया गया, कथन दिया गया है, उसको पढ़ना है, उसको समझना है और यहाँ से ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है। सबसे पहले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर देखिए पहला जो इसमें क्वेश्चन पूछा गया है, पूछा गया है आपसे हीमोफीलिया क्रिस क्रॉस वंशानुक्रम को दर्शाता है। तो आपने अगर पढ़ लिया होगा तो आपको पता होगा कि हीमोफीलिया जो है ये क्रिस क्रॉस वंशानुक्रम को दर्शाता है, बिल्कुल सही बात है। इसमें रीज़न क्या दिया, ये असर्शन है, कथन बोला गया, इसका कारण क्या दिया गया इसको समझिए। तो कारण में बोला गया है हीमोफीलिया को उत्पन्न करने वाला जीन अप्रभावी है और लिंग गुणसूत्र एक्स पर पाया जाता है। तो भैया ये हीमोफीलिया क्रिस क्रॉस वंशानुक्रम दर्शाता है, क्यों दर्शाता है? क्योंकि हीमोफीलिया को उत्पन्न करने वाला जीन पर अप्रभावी है और ये लिंग गुणसूत्र एक्स पर पाया जाता है। तो हमारा जो यहाँ पे कथन होगा वो क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर कथन सही है, यानी कि हमारा अभिकथन क्या है और कारण दोनों ही सही है, कारण भी सही है इसका और कथन भी सही है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट हो जाएगा आपका। और इसके बाद अगर हम दूसरे क्वेश्चन की बात करें जो इसमें आपसे पूछा गया है, यहाँ पर हमने झ वाला पार्ट देखा था, अब हम यहाँ पे ञ वाला पार्ट देख रहे हैं। इसमें लगभग 99.9% न्यूक्लियोटाइड क्षारों का क्रम सभी लोगों में बिल्कुल समान होता है। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, कारण बिल्कुल सही है, कथन बिल्कुल सही है कि लगभग 99.9% न्यूक्लियोटाइड क्षारों का क्रम सभी लोगों में बिल्कुल समान होता है। ये कथन बिल्कुल सही है। इसका रीजन जो दिया गया है, कारण जब ये समान होता है तो इसका कारण क्या है, मानव जीनोम में 3164.7 बिलियन न्यूक्लियोटाइड क्षार होते हैं। तो इसका कारण ये नहीं है। ठीक है, मानव जीनोम में इतना होता है लेकिन इसका कारण ये जो है कथन सही नहीं है, कारण सही जो है नहीं है। लेकिन ये जहाँ पे कारण लिखा है ये कारण सही है, कारण का जो स्टेटमेंट है ये सही है, लेकिन ये इस असर्शन के लिए सही नहीं है। जो यहाँ पे कथन दिया गया है इसके लिए ये कारण उपयुक्त नहीं है, यानी कि कथन सही है और कारण जो है गलत है, यानी कि दोनों ही सही है लेकिन इसमें कारण जो है इसकी एक ही व्याख्या नहीं करता। दोनों ही स्टेटमेंट सही है लेकिन आर जो है एक ही सही व्याख्या नहीं करता। तो हमारा आंसर हो जाएगा अभिकथन ए सही है लेकिन कारण जो है ये गलत है। ठीक है, तो हमारा जो आंसर क्या हो जाएगा, अच्छा यहाँ पर जो है अभिकथन ए सही है परंतु कारण जो है ये गलत है, कारण हमारा इसका सही नहीं है, तो यहाँ पर जो है इसका सही है। ठीक है, यहाँ पर देखें अगर हम करें तो यहाँ पर जो है इसमें बी ऑप्शन ज़्यादा बेहतरीन रहेगा, इसको आप बी ऑप्शन कर लें क्योंकि बी ऑप्शन में जो है अभिकथन और कारण दोनों ही सही हैं आपके। ठीक है, यहाँ पर जो है आपका देखिए ध्यान से, अभिकथन ए और कारण दोनों ही सही है लेकिन कारण जो आर है वो ए को सही नहीं बताता, तो यहाँ पर बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। बी ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट जो आपका असर्शन रीजन का क्वेश्चन है। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 2 जो कि एक नंबर का रहेगा। तो यहाँ पे सर्टोली कोशिकाओं का क्या कार्य है, तो सर्टोली कोशिकाओं का कार्य क्या होता है, ये शुक्र जनन, पोषण और शुक्राणु के उत्पादन की प्रक्रिया में मदद करता है। बहुत ही सिंपल सा इसका एक लाइन में आंसर लिखना है क्योंकि एक अंकीय प्रश्न है। इसके बाद जो है इसमें पूछा गया जीन की क्रियाशील इकाई को क्या कहते हैं, तो इसको बोलते हैं सिस्ट्रॉन। तो सिस्ट्रॉन जो है इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, ये पूछा गया है विनिवर्तन संलक्षण किससे संबंधित है।
तो विनिवर्तन संलक्षण जो है ये जो है कोई भी आप जो ड्रग लेते हैं उसका सेवन बंद करने के बाद में या अचानक कम करने के बाद में जो शरीर में बदलाव देखने को मिलते हैं, मानसिक लक्षण देखने को मिलते हैं, उससे संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी बात पूछा गया आपसे, आणविक कैंची किसे कहते हैं, यानी कि मॉलिक्यूलर सीजर किसे कहते हैं? तो प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस, जिसको रिस्ट्रिक्टेड एंडोन्यूक्लियस भी कहते हैं, इन एंजाइम को आणविक कैंची कहते हैं। इनके द्वारा जो है डीएनए को जो है विशिष्ट स्थानों से या खंडों को जो है काटा जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करें, यहाँ पूछा गया है द्विनिषेचन को समझाइए। द्विनिषेचन क्या होता है? तो पराग नलिका से भ्रूण कोश में मुक्त दोनों नर केंद्रकों में से एक मादा केंद्रक से संयुग्म करता है और दूसरा नर केंद्रक जो है भ्रूण कोश में स्थित ध्रुवीय केंद्रक अर्थात द्वितीय केंद्रक, जिसको सेकेंडरी न्यूक्लियस बोलते हैं, उससे संलयन करता है। क्योंकि इस प्रक्रिया में दो बार संयुग्म होता है या संलयन होता है तो इसे द्विनिषेचन यानी कि डबल फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ से आपके जो प्रश्न है ये दो अंक ये स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ से प्रश्न जो आपके दो अंक हैं, आगे ये आपके 14 तक के आपके दो अंक जो प्रश्न है ये रहेंगे। तो 15 तक तो आपके यहाँ से दो अंक शुरू हो रहे हैं, तो दूसरे क्वेश्चन से लेकर के 15 क्वेश्चन तक आपको दो अंक के सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, निम्न शब्दों को सही विकासीय क्रम में व्यवस्थित करिए। कि यहाँ पे आपको दिया गया है ये ऑप्शंस, इनको सही क्रम में लगाना है कि पहले कौन सा क्रम आएगा, दूसरा कौन सा है। तो आंसर जो हो जाएगा इसमें पहले युग्मक जनन आ जाएगा, फिर निषेचन आ जाएगा। निषेचन होने के बाद जो युग्मक बनते हैं उसका निषेचन होगा और निषेचन होने के बाद में इसमें युग्मनज बनेगा, फिर मोरुला हो जाएगा, फिर ब्लास्टुला हो जाएगा और फिर गैस्ट्रुला हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन उसकी बात करते हैं, जिसमें आठवां प्रश्न है, सभी दो अंक के प्रश्न है, जिसमें पूछा गया है मानव शुक्राणु का नामांकित चित्र आपको बनाना है। तो आपको चित्र आना चाहिए, अच्छा चित्र बनाना है, साफ सुथरा चित्र बनाना है, इस तरह का चित्र जो है आपका रहेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, इसमें पूछा गया है न्यूक्लियोटाइड तथा न्यूक्लियोसाइड में क्या अंतर है, इन दोनों में आपको अंतर बता देना है। तो यहाँ पर न्यूक्लियोसाइड जो है ये पेंटोज शर्करा यानी कि राइबोज और डीऑक्सीराइबोज तथा किसी नाइट्रोजनी क्षार के मिलने से बनता है, और नाइट्रोजनी क्षार जो है प्यूरीन और पायरिमिडीन के रूप में जो है रहता है। जबकि न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो इसमें फास्फोरिक अम्ल और न्यूक्लियोसाइड का संघनन होने से ये जो है बनता है, और इसमें फास्फोडाइट बंधन के द्वारा जो है ये संभव हो पाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, अपूर्ण प्रभाविता को जो है उदाहरण से समझाना है। तो जब किसी जीन के विषम युग्मियों में उत्पन्न लक्षण प्रारूप उस जीन के दोनों विकल्पियों के लिए समयुग्मजियों में उत्पन्न लक्षणों के प्रारूपों का मध्यवर्ती होता है, तो इस दशा को जो है अपूर्ण प्रभाविता यानी कि इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसकी बात करते हैं, इसमें उदाहरण भी देना है तो आपको उदाहरण जरूर बताना है। तो उदाहरण बता सकते हैं, गुलाब बांस का पौधा, ठीक है, बस आपको इतना ही लिखना है क्योंकि दो अंक के प्रश्न है, बाकी मैंने उदाहरण को थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में समझाया हुआ है। गुलाब बांस का पौधा जो है ये आपका जो है इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक है। और भी है बहुत सारे, लेकिन आपको जो एग्जाम्पल सूट करता है वो आप लिख सकते हैं। मैंने गुलाब बांस का पौधा जो है दिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया, अब यहाँ पे देखिए 11 जो प्रश्न है ये दो अंक के प्रश्न है, लेकिन इसमें भी आपको अथवा पार्ट देखने को मिल रहा है। ये भी दो अंक का प्रश्न है और ये भी दो अंक का ही प्रश्न है, कोई भी आपको एक ही करना है।
यहाँ पे आपको अथवा पार्ट देखने को, बीच बीच में आपको अथवा पार्ट देखने को मिलते रहेंगे। और इस तरह से आपके बोर्ड एग्जाम में जो 11 प्रश्न आएगा उसमें भी आपको अथवा पार्ट दिखेगा। तो ये आपका पूरा का पूरा जैसा पैटर्न है आपका बोर्ड का, वही पेपर है ये। अब यहाँ पर देखिए, पहले तो हम बात करें प्लाज्मोडियम की 3 जातियों के नाम लिखिए। कौन सी जाति सबसे अधिक घातक है ये आपको बताना है। तीनों जाति के नाम बताने हैं और कौन सी सबसे अधिक घातक है वो बताना है। इसके अथवा पार्ट में जो है आपके विचार से जो ड्रग है इसके सेवन के लिए क्या प्रेरित करता है और इससे कैसे बचा जा सकता है, ये भी 2 अंक के प्रश्न हैं। तो इसके अथवा पार्ट को भी करेंगे। पहले हम मेन पार्ट को करते हैं कि प्लाज्मोडियम की 3 जातियां कौन कौन सी है। तो प्लाज्मोडियम जो मलेरिया परजीवी कहलाता है, इसकी 3 जो जातियां हैं उसमें पहला आता है प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, और उसके बाद जो दूसरा इसकी जाति आती है उसे प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, और जो आपका तीसरा आता है वो प्लाज्मोडियम ओवेल है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो घातक प्रजाति है वो आपका जो है वाइवैक्स, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहला जो है यही आपकी सबसे ज़्यादा घातक माना जाता है। इसके बाद जो है इसका और पार्ट उसकी बात करते हैं। और पार्ट में आपसे क्या पूछा गया, देखिए आपके विचार से जो ड्रग के सेवन के लिए प्रेरित करता है वो क्या है और इसे कैसे बताया जा सकता है। तो जो ड्रग का सेवन करते हैं उसमें जो है आपका अकेलापन हो सकता है, काम वासना में आपका जो है वृद्धि हो, और उसके अलावा जीवन के प्रति आप जो है हताश हो चुके हो, मानसिक क्षमता में जो है आपकी वृद्धि मिथ्या धारणा के प्रति बढ़ चुकी हो, और क्षणिक स्वाद लेना चाहते हो, और कोई जो है आपकी कुसंगति हो, ये सब जो है आपको इस तरह के ड्रग्स को लेने के लिए आकर्षित करते हैं। और इसको नज़रअंदाज या फिर इससे बचने के लिए जो है रोकथाम और नियंत्रण संबंधी उपायों को यहाँ पे किया जा सकता है। 2 नंबर में इससे ज़्यादा नहीं लिख सकते, बाकी बहुत सारे उपाय हैं, आप इतना लिख देंगे तो 2 नंबर आपको मिल जाता है। अगला जो पार्ट है इसमें पूछा क्या गया है उसकी बात करते हैं। क्राई प्रोटीन्स क्या हैं, उस जीव का नाम बताइए जो इसे उत्पन्न करता है। तो ये बीटी से जो है उत्पन्न होता है, जिसको क्राई प्रोटीन जो है बेसिलस थुरिंगिएसिस द्वारा उत्पादित क्रिस्टलीय प्रोटीन होते हैं। इन्हें बीटी टॉक्सिन्स के नाम से भी जाना जाता है। क्राई प्रोटीन जो है कीटों के लिए विषैला यानी कि टॉक्सिन होता है, अतः कीटनाशी के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया जीन चिकित्सा क्या है और एडिनोसिन डीएमिनेज की कमी का उदाहरण देते हुए जो है आपको समझाना है। इसमें आपका एडीए जो है इसमें आपको बताना है कि एडीए जो है एडीए, ठीक है, एडीए इसका कमी अगर हो जाता है तो आपको इसको जीन चिकित्सा क्या है इसको समझाना है पहले तो, और फिर एडिनोसिन की कमी का उदाहरण देते हुए इसको समझा देना है। तो जीन चिकित्सा में जो है मानव में उपस्थित दोषपूर्ण जीन को स्वस्थ और क्रियाशील जीन से बदला जाता है, ठीक है। दोषपूर्ण जो भी खराब हो जाएंगे जीन उनको जो है अच्छे जीन से बदला जाता है। इसमें रोग के उपचार के लिए जीन को व्यक्ति की कोशिकाओं या ऊतकों में प्रवेश कराया जाता है, जो भी कोशिका है या ऊतक उसमें प्रवेश कराया जाता है। जीन चिकित्सा का पहला प्रयोग जो है 1990 में एक 4 वर्षीय लड़की में जो है एडीए को कमी यानी कि जो एडिनोसिन डीएमिनेज जो है इसकी कमी हो गई थी, तो उसको दूर करने के लिए जो है किया गया था। यह एंजाइम जो है प्रतिरक्षा तंत्र के कार्य के लिए बहुत ही आवश्यक है, यानी कि एडीए की कमी हो जाएगी तो आप जो है किसी बीमारी से लड़ नहीं सकते। तो इसको जो है इस लड़की में ये बीमारी थी कि वो जो है किसी बीमारी से लड़ नहीं सकती थी, तो उसमें जो है ये एडीए को एडीए जो है इसका कम हो गया था, तो उसको जो है जीन चिकित्सा के द्वारा सही किया गया था। यानी कि प्रतिरक्षा तंत्र को जो है मजबूत करता है, उसके लिए आवश्यक है। जीन चिकित्सा में सर्वप्रथम जो है रोगी के रुधिर से लसीकाणु को निकाल कर शरीर के बाहर जो है संवर्धन किया जाता है और सक्रिय एडीए जो अच्छा एडीए है वो आपका cDNA संवाहक द्वारा जो है लसीकाणु में जो है इसको प्रविष्ट करा करके लसीकाणु को रोगी के अंदर में वापस जो है डाल दिया जाता है। अब यहाँ पे अगला जो 14वां क्वेश्चन है ये भी 2 मार्क्स का है। इसमें पूछा गया आपसे क्लोनिंग संवाहक पर टिप्पणी लिखनी है। तो क्लोनिंग संवाहक वह डीएनए अणु है जिसमें किसी पोषक कोशिका में प्रतिकरण करने की क्षमता होती है तथा जिसमें क्लोन किए जाने वाले विजातीय डीएनए खंड को जोड़ा जा सकता है। वाहक में निम्न गुण होना चाहिए। अब ये इसमें आपको क्लोनिंग संवाहक का जो है टिप्पणी बताना है, तो इसमें आप जो है क्या क्या लिख सकते हैं वो है कौन कौन से गुण होने चाहिए। तो प्रतिकरण की उपस्थिति जो है, उत्पत्ति स्थल या ओरी की उपस्थिति, वर्ण योग्य चिन्ह जैसे एंटीबायोटिक प्रतिरोधी जीन और क्लोनिंग स्थल जहां क्लोन किए जाने वाले हों वो डीएनए पर जोड़ा जा सके, ऐसी स्थिति होनी चाहिए। 2 नंबर में आपको इससे ज़्यादा नहीं लिखना है, टिप्पणी छोटी सी लिखनी है। इसके बाद में आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है सहभोजिता से आप क्या समझते हैं, तो सहभोजिता ऐसी पारस्परिक क्रिया होती है जिसमें केवल एक जाति को लाभ होता है और दूसरी जाति को तो ना तो लाभ होता है और ना ही हानि होती है, उसे ही सहभोजिता कहते हैं। उदाहरण के लिए जो है इसमें हम बता सकते हैं कि आम की शाखा पर उगने वाला आर्किड, ठीक है, या फिर वेल मछली की पीठ पर रहने वाला बार्नेकल, इसमें जो है आर्किड और बार्नेकल को तो लाभ मिलता है, लेकिन जो आम है और वेल है इनको जो है ना लाभ मिलता है ना ही कोई हानि होती है। तो ये भी 2 मार्क्स का क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है अपरा क्या है, अपरा के प्रमुख कार्य लिखिए। तो ये भी 2 नंबर का कार्य क्वेश्चन है आपका। तो यहाँ पर देखिए आपका, यहाँ पे देखिए आपका 15 तक तो 2 नंबर के थे, अब 16 नंबर से 3 नंबर के स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ से हमारे 3 अंकीय प्रश्न जो स्टार्ट होते हैं। प्लेसेंटा क्या है और इसके फंक्शन क्या है, तो गर्भस्थ शिशु को माता के शरीर से जोड़ने वाली नाल को जो है प्लेसेंटा या अपरा कहते हैं। इसके मुख्य कार्य क्या है, अपरा जो है भ्रूण के पोषण में सहायता करता है और माँ के रक्त में उपस्थित पोषक पदार्थ जो भी होते हैं वो अपरा द्वारा यानी प्लेसेंटा द्वारा ही भ्रूण तक के रक्त में जो है पहुँचाए जाते हैं। इसका दूसरा जो कार्य है हम बता सकते हैं, अपरा भ्रूण के शोषण और उत्सर्जन में जो है मदद करता है, उन्हें उसको ऑक्सीजन भी देता है और जो उत्सर्जी पदार्थ हैं, जो एक्स्ट्रा पदार्थ हैं, फालतू पदार्थ हैं, उनको जो है निकाल भी देता है। माँ के शरीर में बने एंटीबॉडी जो भी होते हैं, एंटीबॉडीज़, वो अपरा के माध्यम से भ्रूण के जो शरीर है उसमें पहुंच करके जो है कोई भी संक्रमण जो होता है उससे उसको बचाते हैं, सुरक्षा प्रदान करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, मेंडल के परीक्षणार्थ संकरण को चित्र की सहायता से जो है आपको समझाना है। तो मेंडल का जो संकरण है उसको बस आपको चित्र बना करके थोड़ा सा उसके बारे में समझा देना है। तो किसी लक्षण के प्रबल दृश्य रूप जिसको फिनोटाइप बोलते हैं, इसके पौधे में लक्षण के जीन प्रारूप जीनोटाइप का पता लगाने हेतु इस पौधे का विपरीत संकरण यानी कि अप्रबल जिसको रिसेसिव बोलते हैं, इसके जनकीय पौधों से जो है संकरण कराया जाता है। इसके परीक्षण संकरण यानी टेस्ट क्रॉस, जिसे हम टेस्ट क्रॉस कहते हैं, तो इस टेस्ट क्रॉस के माध्यम से क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये लैंग्वेज तो आपको लिखनी है, बाकी यहाँ पे समझ लीजिए इस डायग्राम को। जैसे कि आपका पहला हमने फिनोटाइप लिया जिसमें टीटी जो है शुद्ध पौधे हैं, इनका संकरण हमने कराया, ठीक है। संकरण कराने से जो है छोटे टीटी पौधे से इसका हमने संकरण कराया। अब जब हमने संकरण कराया तो क्या बनेगा वही हमें बताना है। तो इस प्योर टॉल से जो है हमारे को टी युग्मक मिला एक, और जो है स्मॉल टी से जो है शुद्ध बौने लंबों से भी एक संकरण हमें यहाँ प्राप्त हुआ। इन दोनों के संकरण से हमारे को प्राप्त जो हुआ वो मेन हुआ कैपिटल टी स्मॉल टी, यानी कि समस्त F1 जाति जो मिली हमें वो सारे के सारे लंबे पौधे मिले। अब लंबे पौधे का जो संकरण है वो कराया गया, ठीक है, और संकरण कराने के बाद में जो है संकर जो है प्रभावी युग्मक था, क्योंकि इसमें जो है आपके कितने हुए थे, क्या हुए थे, शुद्ध लंबे पौधे प्राप्त हुए, समस्त लंबे पौधे प्राप्त हुए थे, और ये अप्रभावी लक्षण प्राप्त हुए थे। जब यहाँ इसका क्रॉस कराया गया तो हुआ क्या है, ये क्रॉस कराने से देखिए यहाँ पे टेबल में यहाँ पे स्मॉल टी है ये भी, और स्मॉल टी है ये भी, और यहाँ पे कैपिटल टी है और ये कैपिटल टी है। तो इन दोनों का जो है हम संकरण करा रहे हैं, इसका संकरण करा रहे हैं और इसका संकरण करा रहे हैं, इन दोनों का क्रॉस करा रहे हैं। तो इस क्रॉस से हमें क्या मिल रहा है, लंबे 50% मिल रहे हैं। देख सकते हैं कैसे मिलेंगे ये सब चीज़ें आपको। तो यहाँ पे देखिए ये जो आपका टी है और ये टी है, इसका जब हमने क्रॉस कराया तो हमारे को ये चीज़ मिला। इस तरह से इस टी से इस टी का क्रॉस कराया तो हमारे को ये मिला। अब जो है नेक्स्ट जो छोटा टी है, इस टी से इस टी का क्रॉस कराया तो हमारे को ये टी मिला, और इसी टी से इस टी का क्रॉस कराया तो हमारे को ये टी मिला। तो आप समझ सकते हैं कि जो टी और स्मॉल टी है ये लंबे हैं, ठीक है, और स्मॉल टी जो नीचे वाले हैं ये बौने हैं। तो इस तरह का जो है हमारे को देखने को मिला संकरण। बस हमें यही बताना था। इस डायग्राम को जो है हमने यहाँ पर लैंग्वेज के माध्यम से समझा रखा है, चित्र की सहायता से आपको समझाना था। तो बस चित्र में जो बना हुआ है वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। हर्षे व चेज के प्रयोग का उल्लेख करना है। हर्षे और चेज का प्रयोग क्या था वो बताना है। इसमें जो है उन्होंने बताया था या सिद्ध किया था कि डीएनए जो है वो ही अनुवांशिक पदार्थ है। तो उस हमें उस छोटी सी चर्चा जो है इनका जो प्रयोग है उसका उल्लेख करना है। तो इसका उल्लेख बहुत छोटा सा है। इसमें क्या हुआ था, हर्षे का जो इन्होंने जीवभोजी जो मतलब जीवाणु विषाणु है उसमें इन्होंने इकोलॉजी को प्रभावित करता है ये खोज कर ली थी, ठीक है। हर्षे चेज ने जो है दो भिन्न जो है संवर्धन के माध्यम से संवर्धित किया था और इस माध्यम में जो है रेडियो एक्टिव सल्फर लिया था S35 और दूसरे संवर्धन माध्यम के लिए फास्फोरस लिया था P32। Radio active sulphur ने सल्फरयुक्त अमीनो अम्लों से संबंध होकर के जीवाणीय प्रोटीन का निर्माण किया, जबकि रेडियो एक्टिव फास्फोरस जो P32 था वो न्यूक्लियोटाइड से संबंध हुआ और जिससे जो है न्यूक्लिक अम्ल यानी कि जिसको मुख्यतः हम डीएनए बोलते हैं उसका निर्माण हुआ। हर्ष और रेज ने फिर T2 जीवाणु भोजी को जो है दोनों संवर्धन के माध्यम से प्रवेश कराया और दोनों ही स्थिति में प्राप्त विषाणु संसत्तियों का परीक्षण किया गया। विषाणु के जीवाणु में गुणन करने के कारण दो प्रकार के विषाणु जो है प्राप्त हुए, एक था रेडियो एक्टिव प्रोटीन और दूसरा था रेडियो एक्टिव डीएनए, ठीक है। डीएनए क्या है, ये प्रोटीन का ही एक वो है। प्रत्येक प्रकार के जीवाणु भोजियों को फिर सामान्य जीवाणु युक्त संवर्धन माध्यम में प्रविष्ट कराया गया। कुछ समय पश्चात जो है इस निलंबन को सेंट्रीफ्यूज में जो है, सेंट्रीफ्यूज जानते हैं आप, सेंट्रीफ्यूज जो है हाई आरपीएम में घूमता है और उसमें जो एक्सेस वाटर होता है, जो उसमें पानी होता है, जो भी लिक्विड टाइप उसमें होती है, नमी होती है, उसको निकाल देता है। सेंट्रीफ्यूज उसको बोलते हैं। इसको आप सर्च भी कर सकते हैं, सेंट्रीफ्यूज क्या होता है, स्कूल में भी आपको बताया होगा। उसको 1000 आरपीएम पर जो है घुमाया गया और खाली प्रोटीन खोल करके जो है इसको पृथक कर लिया गया।
अपकेंद्रण या सेंट्रीफ्यूज जिसको हिंदी में अपकेंद्रक बोलते हैं, ठीक है, करने पर जो है भारी और संक्रमित जीवाणु नीचे बैठ गए और ऊपर के द्रव्य में हल्के प्रोटीन जो है खोल रहे थे या खोल गए। दोनों के परीक्षण पर उन्हें पाया गया कि चिन्हित प्रोटीन युक्त विषाणु और जीवाणु को चिन्हित करने में जो ये असमर्थ थे, जो भी आपके चिन्हित थे वो, और चिन्हित डीएनए युक्त विषाणु जीवाणु को चिन्हित करने में सक्षम थे। ये असमर्थ थे और ये सक्षम थे। तो इससे ये सिद्ध हुआ कि जो अनुवांशिक पदार्थ है वो डीएनए है, ना कि प्रोटीन, ठीक है। तो ये इन्होंने सिद्ध किया था कि डीएनए जो है ये अनुवांशिक पदार्थ है, प्रोटीन जो है अनुवांशिक पदार्थ नहीं है। तो इस तरह से ये आपका आंसर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं हम 19वें क्वेश्चन पे। 23 क्वेश्चन तक जो है 3-3 अंक के प्रश्न है, ये भी 3 अंक के प्रश्न है। इसमें पूछा गया लिंग संलयन गुण किसे कहते हैं। यदि एक वर्णाध पुरुष का विवाह इस रोग की वाहक महिला से कर दिया गया तो उसकी भावी संतान में यह रोग किस प्रकार उत्पन्न होगा, इसको रेखा चित्र के माध्यम से आपको समझा देना है। तो सबसे पहले लिंग गुण सूत्रों में जो लैंगिक लक्षणों के अतिरिक्त कुछ अन्य गैर लैंगिक दैहिक, जिसको सोमैटिक लक्षण कहते हैं, वो जीन्स होते हैं। इन्हीं लक्षणों को जो है लिंग सहन गुण या लक्षण कहा जाता है। उदाहरण जो है एक्स लिंग सहन, एक्स जो है ये एक्स सहलग्न लक्षण और वाई सहलग्न लक्षण, दोनों ही क्या है, ये सहलग्न लक्षण है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं वर्णाध पुरुष तथा वाहक स्त्री द्वारा संतान में वर्णता की वंशागति कैसे होती है, तो इसको चित्र के माध्यम से समझाना है। इसमें 50% जो है आपकी वाहक पुत्रियां होंगी और 50% पुत्रियां जो है रोगग्रसित होंगी और 50% सामान्य होंगे। अब इसमें देखिए कैसे होगा, यहाँ पे इस डायग्राम के माध्यम से समझ सकते हैं। यहाँ पर जो है ये आपका वाहक है, क्योंकि एक्स क्रोमोसोम पे वाहक रहता है, और ये भी आपके एक्स क्रोमोसोम पे, ये आपका इंसान का है यानी कि नर का है, ये आपका नर का है और ये मादा का है, ठीक है। अब यहाँ पर जब क्रॉस कराया गया तो देखिए ये तो आपका जो है एक्स नॉर्मल वाला था, क्योंकि यहाँ पर जो इसको कैरी करने वाली थी नर युग्म जो है ये कैसा है, एक्स है और वाई है, और ये मादा युग्म इधर ले लिया क्योंकि ये वाहक है तो वाहक का हमने ले लिया, इस पर हमारा ये लगा हुआ है, और नर युग्म पे ही ये हमेशा रहता है वाहक, तो एक्स पे वाहक ही रहेगा, वाई पे तो रहेगा नहीं, इसमें किसी एक एक्स पे रहेगा। जब हम इसका क्रॉस कराएंगे तो यहाँ पर देख रहे हो इस एक्स से इस एक्स का क्रॉस होगा तो वाहक पुत्री आ रही है, इसी एक्स का इस वाई से होगा तो सामान्य पुत्र दिखाई दे रहा है आपको, इस एक्सी का इस एक्सी से जब हम करेंगे तो डबल एक्सी यानी कि वर्णाध पुत्री आपको देखने को मिल रही है, और इसी एक्सी का इस वाई से करा रहे हैं तो यहाँ पर एक्सी वाई यानी कि वर्णाध पुत्र मिल रहा है। वाई वाले लक्षण पुत्रों में होते हैं। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि 50-50% जो है यहाँ पे सब कुछ देखने को मिल रहा है। ये 25% है, ये 25%, अगर दोनों को देखें तो ये 50% है और ये 50% है। अगर पहले कॉलम की बात करें, दूसरे कॉलम की बात करें तो इसमें भी 50% है और इसमें भी 50% करें। अगर ओवरऑल की बात करें तो सब 25-25 है, क्योंकि सारे के सारे ये इक्वल्स टू 100% हो जा रहा है, ये भी आपका 100% हो जा रहा है। अगर हम चारों की बात करें तो चारों को हम डिवाइड कर देंगे 100 में से, क्योंकि सभी जगह सेम ही चीज़ मिल रही है आपको। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर हो जाएगा इसमें हम कह देंगे कि ये 25-25% सारे के सारे हैं, सारे के सारे 25% जो हैं, ये भी 25% है, तो हम कह देंगे सामान्य पुत्र कितना मिल रहा है 25%, वर्णाध पुत्र कितने मिल रहे हैं 25%, फिर आपका जो है वाहक पुत्रियाँ कितनी मिल रही हैं 25% और वर्णाध पुत्रियाँ कितनी मिल रही है ये भी 25%। तो इस तरह से जो है आप देख सकते हैं ये 25, ये 25 50, ये 25 75 और ये 25 100, टोटल मिला के 100 हो गया।
तो इस डायग्राम को आपको बनाना है इसमें। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव उर्वरक किस प्रकार मृदा की उर्वरकता को बढ़ाता है? और ऑप्शन में है पॉपी, कोका और भांग से कौन से ड्रग्स प्राप्त किए जाते हैं। दोनों ऑप्शंस को देखेंगे तो जैव उर्वरक जो है एक प्रकार के जीव होते हैं, ठीक है, जो मृदा की पोषक तत्वों को या उनकी गुणवत्ता को बढ़ा देते हैं। जैव उर्वरक का जो मुख्य स्रोत होता है वो क्या होता है? कवक होता है, जीवाणु होता है, साइनोबैक्टीरिया होते हैं। दूसरे जीवाणु जो है एजोस्पाइरिलम और एजोबैक्टर जो होते हैं ये वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने में सहायता करते हैं। धान के खेत में जो है साइनोबैक्टीरिया महत्वपूर्ण उर्वरक की भूमिका निभाते हैं। नील हरित शैवाल जो है मृदा में कार्बनिक पदार्थ को बढ़ाते हैं, जिससे उनकी उर्वरकता जो है बढ़ जाती है। 3 अंकीय प्रश्न है ये। इसके और पार्ट में जो पूछा गया है, इसे पूछा गया आपसे पॉपी से, कोका से और भांग से कौन से ड्रग्स प्राप्त किए जाते हैं। तो पॉपी से जो मॉर्फिन, हेरोइन और कोडिन, ये 3 तरह के ड्रग्स जो है आपको देखने को मिलते हैं। कोई भी आप एक लिख सकते हैं। कोका से कोकिन मिलता है और भांग से कैनबिस, मारिजुआना, गांजा, चरस, ये सब मिलते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा क्या गया है आपसे, अनुवांशिकतः रूपांतरित जीव क्या है? अनुवांशिकतः रूपांतरित पौधों के कोई दो लाभ आपको लिखने हैं। इसके कोई दो लाभ आपको बता देना है और जीव क्या होते हैं ये बता देना है। साथ ही साथ जो है इसके और ऑप्शन में भी आपको दिया गया क्वेश्चन, पुनर्योजक डीएनए प्रौद्योगिकी के प्रक्रमों का उल्लेख आपको कर देना है। तो दोनों ऑप्शंस देख लेते हैं। पहले ऑप्शंस में जो है आपको अनुवांशिकतः रूपांतरित जीव क्या होते हैं, तो किसी प्रकार के जीवधारी जो जीवाणु हो सकते हैं, पादप हो सकते हैं, कवक या जंतु हो सकते हैं, जिनके जीनों को जैव प्रौद्योगिकी द्वारा जो है फेर बदल करके परिवर्तित कर दिया गया हो, अनुवांशिकतः रूपांतरित जीव यानी कि जेनेटिकली जीएमओ कहते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं। अब इसके बाद डेफिनेशन के बाद इसने पूछा है कि इसके दो लाभ क्या हो सकते हैं पौधों के, ठीक है। पौधे जो अगर हम कोई पौधा बनाते हैं अनुवांशिकतः रूपांतरित करके उनके जीनों को मॉडिफाई करा के उनके अंदर जो संश्लेषण करा के किसी का जीन लेकर के दूसरे जीन से मिक्स करके, तो इस तरह का कोई पौधा बनाते हैं तो उस पौधे का क्या फ़ायदा होगा, ये आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर जो पूछा गया है इसका आंसर बहुत सिंपल सा है, चलिए देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो बताया गया है आपसे इसको चेक कर लेते हैं। इसके बहुत सारे लाभ है, मैंने 3-4 लाभ दिए हैं, आप चाहें तो 2 लिखें, 1 लिखें, आपकी मर्जी है। अनुवांशिकतः रूपांतरित पौधों के लाभ जो है, पौधों में पीड़क प्रतिरोधकता का विकास होता है, यानी कि जो है ये कई सारी चीज़ें जो है सहन कर सकते हैं, जिससे रासायनिक पीड़कनाशों पर निर्भरता जो है कम हो जाती है, जैसे कि बीटी कपास, बीटी मक्का। अभी इसमें रासायनिक जो हम छिड़काव करते हैं कीड़ों को मारने के लिए उसकी आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि इनकी क्षमता बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है। बेहतर गुणवत्ता और पोषक तत्वों से भरपूर जो है पौधे प्राप्त होते हैं, जैसे कि विटामिन ए से समृद्ध चावल के पौधे हमें प्राप्त होते हैं इनसे। इसके अलावा जो है मृदा से खनिजों के दक्षतापूर्ण अवशोषण की क्षमता बढ़ती है, तो खनिज जितने भी हैं मृदा में यह अवशोषित करके जो है अच्छा फल प्राप्त करते हैं हम इससे। प्रतिकूल परिस्थितियाँ जो भी इनके साथ में जो परिस्थितियाँ नहीं होगी, मान लो कि थोड़ा सूखा पड़ रहा है, लवण नहीं है या अधिक ताप गर्मी पड़ रही है, तब भी ये पौधे जो है खराब नहीं होंगे, गलेंगे नहीं, सड़ेंगे नहीं, मुरझाएंगे नहीं, तो ये सहन कर सकते हैं। तो ये सारे जो है इसके फ़ायदे हैं। इसके बाद इसके और पार्ट में आपसे पूछा गया था जो डीएनए प्रौद्योगिकी के प्रक्रम क्या हो सकते हैं उसका उल्लेख करना है। तो इसमें बहुत आपके जो सिंपल से हैं बता सकते हैं, इसके प्रमुख चरण कौन से हैं ये भी आपको बताना है। तो पहले तो आपको पूर्वनियोजित डीएनए जो है इसके तकनीक के बारे में समझा देना है। इसके बाद जो इसके प्रमुख चरण जो है इसको आपको बता देना है, तब जाके ये आपका आंसर कंप्लीट होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह को समझाना है, तो ऊर्जा का प्रवाह जो है कैसे होता है तो आपको अच्छी तरह पता है, 10% जो है ऊर्जा आपकी कन्वे होती है, बाकी 90% जो है नष्ट हो जाती है, यही आपको बताना है। तो इसको भी हमने डिटेल में बता दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस तरह से आप बताएंगे। 3 अंकीय प्रश्न है, ये भी याद रखना है और ये डायग्राम आपको बना देना है। यहाँ पर बता दिया है कि प्रत्येक स्तर में जो उपलब्ध ऊर्जा होती है 90% होती है, लेकिन लास्ट स्तर में जो है हर बार अगले स्तर में 10% ही ऊर्जा प्राप्त होती है। जैसे कि इस डायग्राम में देखेंगे सूर्य से 1000 कैलोरी की ऊर्जा आ रही है, तो जो उत्पादक है इस 1000 का 10% अगर आप निकालते हैं तो आपको 100 कैलोरी जो है एक उत्पादक तक, पहला जो उत्पादक है यानी कि जो पेड़ पौधे हैं उन तक जो है 100 कैलोरी पहुंच रही है, 10% ही पहुंचेगा। इसका 10%, 100 का 10% अगले के पास पहुंचेगा। पौधे से अगर हम प्राथमिक उपभोक्ता हैं, जंतु या मानव जो है प्राथमिक उपभोक्ता हैं जो पौधों से फल प्राप्त करते हैं या फिर जो भी खाने की सामग्री प्राप्त करते हैं, तो इससे इसका 10% प्राप्त हो गया, यानी कि प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादक को तो 10% पर 100 कैलोरी प्राप्त हुई और 100 कैलोरी का 10% जो है 10 कैलोरी होता है, ये प्राथमिक उपभोक्ता को प्राप्त होगा। इसका 10% निकालेंगे तो अगले उपभोक्ता तक जाएगा, तो 10 का 10% जो है 1 कैलोरी होता है, और इसका 10% निकालेंगे तो वो अगले उपभोक्ता तक जाएगा, जो कि इसका 10% निकालोगे तो ये 1 का 10% जो है 0.1% होता है। फिर अगला उपभोक्ता अगर होता है तो हम तो मानते हैं कि तृतीय उपभोक्ता तक खत्म हो जाता है, फिर भी अगर उपभोक्ता को हम माने तो अगले उपभोक्ता का जो जाएगा वो आपका 10% फिर से जाएगा, तो यहाँ पे 0.01% अगले पर जाएगा, वो कितना जाएगा 0.01% जो है आपके पास कैलोरी ट्रांसफ़र होगी। तो इस तरह से यही चीज़ है ऊर्जा का जो है पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह किस तरह से होता है ये आपको समझाना था। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर जो नेक्स्ट प्रश्न है उसको देखिए, और इसी को हमने यहाँ पे समझाया हुआ है लैंग्वेज के माध्यम से। और ऑप्शन में जो इसका पूछा गया है सहोपकारिता और परजीविता पर टिप्पणी लिखनी है आपको। सहोपकारिता क्या होती है, परजीविता क्या होती है, इसके ऊपर आपको टिप्पणी लिख देनी है। सहोपकारिता के ऊपर आप टिप्पणी कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, परजीविता पर टिप्पणी आप कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें जैव विविधता क्या है और इसके संरक्षण की विधियाँ क्या हैं, तो इसके दो विधियाँ हैं जो आपका स्वस्थानीय है और बहिर्स्थानीय है, इन सीटू और एक्स सीटू जो है उसके बारे में बताना। जैव विविधता क्या होती है ये आपको बता देना है, कई बार आपने पढ़ा है इसके बारे में। इन सीटू के बारे में लिख देना है और एक्स सीटू के बारे में लिख देना है, बस इतना ही आपको बताना है, ज़्यादा नहीं है। 3 अंक के प्रश्न है, ध्यान रखना है आपको। अब यहाँ से जो प्रश्न अंक शुरू होते हैं ये 4 अंक के प्रश्न शुरू होते हैं, 24, 25 और 26, 3 प्रश्न जो है 4 अंक के प्रश्न रहेंगे। इसमें जो है पहला पूछा गया पुष्पी पादपों में लघु बीजाणु जनन का सचित्र वर्णन कर देना है, जो 4 अंक देगा आपको। इसके और पार्ट में जो है आपको परखनली शिशु क्या होता है ये आपको 2 नंबर देगा, और उलवेधन क्या होता है ये भी आपको 2 नंबर देगा, यानी कि कुल मिला के ये भी 4 अंक का आपका प्रश्न है। तो दोनों में से कोई एक ही करना होगा। इसी तरह का प्रश्न आपको जो है 24 नंबर में दिखेगा। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो है लघु बीजाणु जनन की बात कर रहे हैं, क्योंकि इसमें इसको सचित्र समझाना है। तो लघु बीजाणु जनन में जो है आपको बता देना है कि लघु बीजाणु जनन में क्या होता है। प्रत्येक लघु बीजाणु मातृ कोशिका जो है ये मदर सेल जो है अर्धसूत्री विभाजन से जो है प्रत्येक लघु बीजाणु मातृ कोशिका से 4 अगुणित लघु बीजाणु में जो है ये चेंज हो जाती है। देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है आपका मातृ कोशिका है, इससे ये 4 जो है यहाँ पर देखिए लास्ट में 4 जो है लघु बीजाणु में ये चेंज हो जा रही है, ठीक है, बदल जाती है। अब जो है इसके बाद क्या होता है, यहाँ पे नीचे डायग्राम को मैंने समझाया हुआ है, लिख दिया है कि ए से ई तक क्या क्या है। तो आपको इस तरह का डायग्राम बनाना होगा, इतनी सी थ्योरी लिखनी है। इसके बाद अगली थ्योरी लिखनी है थोड़ी सी। इस प्रकार बने जो चारों लघु बीजाणु जो है ये ई वाला पार्ट जो है या परागकण के अनेक प्रकार के चतुष्फलक यानी कि टेट्रेड्स के रूप में जो है जुड़े रहते हैं। ये टेट्रेड्स के रूप में जुड़े रहते हैं। ये चतुष् जो टेट्रेड्स जो होते हैं ये 5 प्रकार के होते हैं। 5 प्रकार के कौन कौन से हो सकते हैं? चतुष्फलकीय, समद्विपार्श्विक, क्रासित और टी आकारीय और रैखिक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो है कौन कौन से हो सकता है, A B C D E, ये 5 तरह के होते हैं। तो ये डायग्राम भी आपको बता देना है, ज़्यादा लिखने की जरूरत नहीं, डायग्राम बनाना है आपको, ध्यान रखना है। इसके बाद थोड़ा सा और लिखना है आपको, जिसमें अधिकांश द्विबीजपत्री पौधे जो होते हैं उसमें जो है आपका चतुष्फलकीय जो है क्रम में लगे होते हैं और एक बीजपत्री जो पौधे होते हैं वो समद्विपार्श्विक चतुष्क्रम में होते हैं। इसमें पॉलीएंथस ट्यूबरोसा जो होता है ये टी आकार के चतुष्फलक में होता है। चतुष् से चारों परागण अलग हो जाते हैं और कुछ पौधों में ये परागण जो है अलग नहीं होते हैं तथा संयुक्त परागण के रूप में रहते हैं। अब संयुक्त परागण में जो है कैसे बन जाएंगे, इसमें टाइफाइडा और ऑर्चिड, मदार, ये सारे के सारे आते हैं। इसमें इनकी जटिल संरचना बनती है, कंबाइन एक स्ट्रक्चर बनता है जिसको हम परागपिंड कहते हैं। तो कुछ इस तरह का जो है एक संरचना बनती है जिसको परागपिंड, बी ऑप्शन जो आप देख रहे हैं ये बनता है, ठीक है। अब इससे के बाद में आपको कुछ नहीं, थोड़ा सा और लिख देना, ये कंप्लीट हो जाता है आंसर। और इसमें जो आपका पेप्टम होता है, टेपिटम जो होता है, यहाँ पे आपका आ जाए, टेपिटम की कोशिकाएं जो वेज रूपी शेप में होती हैं और इसमें एक से अधिक केंद्रक हो सकते हैं, ठीक है। और पोषक उत्तक जो है ये वर्धन करते हुए पराग कणों को जो है पोषण प्रदान करते हैं और बीजाणु जनन उत्तक का कुछ भाग जो विघटित होकर के वर्धन करते हुए पराग कणों का पोषण करता रहता है। बस इतना ही आपको लिखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का ये डायग्राम बनेगा। इस डायग्राम को भी आपको बनाना आवश्यक है। तो इसमें थ्योरी ज़्यादा नहीं है, यहाँ पे ये खत्म हो जाता है। तो इस तरह की आपकी ये जो है क्वेश्चन का आंसर रहेगा, ध्यान रखना है। जो लघु बीजाणु जनन है उसको कैसे समझाएंगे, सचित्र वर्णन करना है, तो इसकी थ्योरी, और ये तो बहुत बड़ा थ्योरी लिखना पड़ेगा आपको और बहुत सारे इसमें डायग्राम है, तो आपको थोड़ी थोड़ी थ्योरी लिखनी है, ये डायग्राम बनाना है, इसमें फिर थ्योरी लिखनी है, ये डायग्राम बनाना है, फिर थोड़ी सी थ्योरी लिखनी है और ये लास्ट डायग्राम बना करके खत्म कर देना है आपको। इसके बाद जो इसके और पार्ट में पूछा गया था आपसे परख नली शिशु क्या होता है और उल्वभेदन क्या होता है, इसको बताना है। तो परख नली शिशु की बात कर लेते हैं और उल्वभेदन की बात कर लेते हैं, तो आसानी से हम समझ सकते हैं। परख नली शिशु टेस्ट ट्यूब भी होती है। इसमें क्या होता है, इसमें जो शुक्राणु और अंडाणुओं को जो है इन विट्रो निषेचन कराया जाता है। इन विट्रो का मतलब होता है कि इस विधि में जो शुक्राणु और अंडाणु का निषेचन जो है स्त्री के शरीर के बाहर किसी परख नली या पात्र में कराया जाता है। उसके बाद जब ये इसका निषेचन हो जाता है तो भ्रूण जो है वो सामान्य स्त्री के गर्भाशय में जो है डाल दिया जाता है और स्त्री के गर्भ में जो है गर्भकाल की पूर्ण अवधि होने के पर जो है सामान्य शिशु जो है जन्म ले लेता है। तो ये है आपका टेस्ट ट्यूब बेबी। इसमें क्या होता है, दाता स्त्री हो या दाता पुरुष हो, उसके अंडाणु अथवा शुक्राणु को प्राप्त करके जो है परख नली में निषेचन करवाया जाता है, जिससे युग्मनज का निर्माण होता है। युग्मनज का स्थानांतरण जो है माता के शरीर में दो प्रकार से हो सकता है। एक जो है आपको बोल सकते हैं युग्मनज अंतः अंडवाहिनी स्थानांतरण, और दूसरा जो रूप है या दूसरा प्रकार जो है जिससे हम इसको प्रत्यारोपित कर सकते हैं, वो है आपका अंतःगर्भाशय स्थानांतरण, जिसको इंट्रा यूटेरिन ट्रांसफर कहते हैं। अब इसको हम देख सकते हैं यहाँ पर, देखिए इस डायग्राम से आप समझ सकते हैं, जो है एग को लिया जाता है, ठीक है, और स्पर्म को लिया जाता है। ये एग ले लिया, ठीक है, ये और ये स्पर्म ले लिया, तो नर और मादा के दोनों जो एग और स्पर्म को जो है फर्टिलाइजेशन बाहर कर दिया जाता है किसी भी बर्तन में, यानी कि किसी पात्र में या टेस्ट ट्यूब में। और उसके बाद जो है इसको यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसको इंसर्ट कर दिया जाता है जो है आपका मादा के गर्भाशय में, और उसके बाद जो है यहाँ पर जो है ये भ्रूण विकसित होने लगता है। इसका दूसरा जो पार्ट है जिसमें उल्बेदन है, तो उल्बेदन जो है गर्भाशय में स्थित जो विकासशील भ्रूण है उसका जो उसमें जो भी परीक्षण है उसका कराया जाता है। परीक्षण करने के लिए देखिए इस तरह से जो आपका ये रहा गर्भाशय में शिशु, तो यहाँ पर जो है सोनोग्राफी करके देखा जाता है कि शिशु की स्थिति कैसी है, कहाँ पर है। और शिशु के बाहर जो ये द्रव्य आप देख रहे हैं थोड़ा सा यहाँ पे द्रव्य में, ये शिशु हमेशा द्रव्य में रहता है प्लेसेंटा के अंदर, ये प्लेसेंटा है आपका, ये इस तरह से ये दिख रहा है जो आपका, तो ये जो है आपका ये आपका जो गर्भ है इसके अंदर जो है एक सुई इंजेक्शन के माध्यम से इस लिक्विड को जो है निकाला जाता है, और लिक्विड को निकालने के बाद जो है परीक्षण करते हैं। अगर विकासपूर्ण जो आपका विकासशील जो भ्रूण है उसमें अगर कोई भी चीज़ उसके अंदर प्रॉब्लम पाया जाता है, उसमें कोई भी कमी है, उसका विकसित होने में दिक्कत आ रही है या उसका कोई बीमारी है, तो उसका पता लगाया जा सकता है। साथ ही साथ उसके लिंग का भी पता लगाया जा सकता है। इसी वजह से इस जो जांच को है बंद कर दिया गया है, ठीक है, सरकार ने इस जांच पर जो है रोक लगा दी। इसके बाद जो है ये मैंने यहाँ पे लिख दिया है, आप देख सकते हैं, तो इस जांच के ऊपर रोक लगा दी गई है। नेक्स्ट जो 25वां क्वेश्चन है ये भी आपका 4 अंकीय प्रश्न है, इसमें भी अथवा ऑप्शन देखने को मिल रहा है आपको। जैव विकास क्या है? जैव विकास के लिए तुलनात्मक शारीरिक रचना, आकारिकी तथा जीवाश्म विज्ञान से क्या प्रमाण मिलते हैं ये आपको बताने हैं। इसी में और ऑप्शन में जो दिया गया है, अनुवांशिक कूट क्या होता है, अनुवांशिक कूट की खोज किसने की, अनुवांशिक कूट की मुख्य विशेषताएं क्या हैं, ये आपको समझाने हैं। तो सिंपल से क्वेश्चन है जिसके आंसर्स मैंने यहाँ पे दिए हैं। अभी जो है हम जैव विकास क्या होता है इसको हम समझ सकते हैं। तो पृथ्वी पर वर्तमान जटिल प्राणियों का विकास प्रारंभ में पाए जाने वाले सरल प्राणियों की परिस्थिति और वातावरण के अनुसार होने वाले परिवर्तनों के कारण हुआ है, और सजीव जगत में होने वाले इस परिवर्तन को ही हम क्या कहते हैं, जैव विकास कहते हैं। पहले जो थे सूक्ष्म जीव उत्पन्न हुए थे, सूक्ष्म जीव से दूसरे सूक्ष्म जीव, फिर बड़े जीव, फिर बड़े जीव, इस तरह से हुए। तो यानी कि प्रारंभ में जो भी पाए जाते थे वो सरल प्राणियों की जो परिस्थिति थी और वातावरण जो था उनके परिवर्तन के कारण जो है आज के जो वर्तमान में पृथ्वी पर जो पाए जाते हैं ये उसी का परिणाम है। और सजीव जगत में इसी तरह के परिणामों को जो है क्या बोलते हैं, जैव विकास बोलते हैं। तो इस तरह का ये आंसर हो जाएगा, जैव विकास बता सकते हैं। इसके बाद जैव विकास में जो है इसमें एक चीज़ और पूछी गई है कि जैव विकास के लिए तुलनात्मक शारीरिक संरचना, शरीर की संरचना, आकारिकी तथा जीवाश्म विज्ञान से क्या प्रमाण मिलते हैं ये बताना है। तो तुलनात्मक आकारिकी के और शारीरिकी के प्रमाण आप बता सकते हैं, जिसमें आपका समजातता और समान अंग आ जाते हैं, समजातता और समजात अंग आ जाते हैं, और समरूपता और समरूपी अंग आ जाते हैं। उसी तरह से जीवाश्म विज्ञान से क्या प्रमाण मिलते हैं वो हम समझा सकते हैं, जिसमें आपको जो है ये थ्योरी लिख देनी है, जिसमें जीवाश्मों का बनना जो है ये दिखाया जाता है।
इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसकी बात करें इसके और की, और पार्ट में जो है इसमें पूछा गया अनुवांशिक कूट क्या है, अनुवांशिक कूट की खोज किसने की और अनुवांशिक कूट की विशेषताएं क्या हैं। सबसे पहले हम बता देंगे प्रोटीन के अमीनो अम्लों का क्रम डीएनए अणुओं में स्थित नाइट्रोजनी क्षारकों का वह अनुक्रम जिसमें प्रोटीन अणु के संश्लेषण हेतु संदेश निहित होते हैं या संदेश रखे जाते हैं, वो अनुवांशिक कूट या अनुवांशिक कोड कहलाते हैं। अगर आप दूसरा डेफिनेशन लिखना चाहें तो आप बता सकते हैं न्यूक्लियोटाइड ट्रिपलेट्स एवं अमीनो अम्ल के बीच संबंध को अनुवांशिक कूट कहते हैं। इसे mRNA के 3 क्षारकों के समूह से प्रदर्शित किया जाता है, जिसको आप आगे देखने वाले हैं। इसकी खोज जो की थी उनका नाम था निरेनबर्ग और मेथाई। इसका खोज जो है 1968 में हुआ था। इसके अलावा जो है इसकी विशेषताएं बताएं तो बहुत सारी विशेषताएं हैं। अनुवांशिक कूट जो हमेशा ट्रिपलेट के फॉर्म में होता है, यानी कि 3 नाइट्रोजनी बेस का समूह होता है। 20 अमीनो अम्ल के लिए जो है 64 कूट होते हैं, यानी एक अमीनो अम्ल के लिए जो है एक से अधिक कूट होते हैं। अनुवांशिक कूट जो है कोमा रहित होते हैं, इसमें कोमा नहीं लगाया जाता है। ये जो है अपहासी कूट होते हैं, यानी कि अपहासी का मतलब क्या होता है कि इसमें जो है एक से अधिक कूट हो सकते हैं, अमीनो अम्ल के लिए एक से अधिक कूट हो सकते हैं। अनुवांशिक कूट जो है अतिच्छदित नहीं रहता, यानी कि दो कूट बिल्कुल अलग रहते हैं, एक जैसे नहीं मिलेंगे आपको। अनुवांशिक कूट जो है स्पष्ट होता है, यानी कि जो है एक कूट हमेशा एक ही प्रकार के अमीनो अम्ल को कूट करेगा, दूसरे को दूसरे प्रकार के अमीनो अम्ल को कूट नहीं करेगा। एक कूट में एक तरह का अमीनो अम्ल कूट दिखाई देगा। सर्वव्यापी होता है, यानी अनुवांशिक कूट जो है सभी जीवधारियों के लिए एक समान होता है। और यहाँ पर समापन कूट जो है 64 कूटों में 3 कूट जो है UAA, UAG और UGA polypeptide श्रृंखला के समापन को संकेत देने वाले कूट होते हैं। इस तरह के बहुत सारे हैं, इसमें से आप 5, 6, 7 लिख सकते हैं जो आपको अच्छा लगता है। 26वां जो अंतिम प्रश्न है इसकी बात करें तो यहाँ पर जो है ये आपके स्टडी केस आधारित प्रश्न रहेगा, जिसमें आपके हर प्रश्न पत्र में अंतिम जो क्वेश्चन है स्टडी केस आधारित है, हिंदी और इंग्लिश को छोड़ करके, चाहे आपका कोई भी विषय हो सभी में स्टडी केस आधारित प्रश्न है। तो ये पूछा गया आपसे स्टडी केस आधारित में कि किसी गांव के ग्रामीणों ने योजना बनाई कि कृषि कार्यों के लिए ऊर्जा की प्राप्ति गाय के गोबर से की जाए। उन्होंने इस उद्देश्य के लिए गोबर गैस की शुरुआत की। नीचे दिए गए चार्ट का अध्ययन करके जो प्रश्न आपको देने हैं, तो गोबर गैस का जो चार्ट यहाँ पे बनाया गया आप इस तरह से देख सकते हैं। यहाँ पे बायोगैस निकल रहा है जो कि गोबर गैस है। यहाँ पे ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है, ये तीनों आपको बताने हैं। ठीक है, पहले क्वेश्चन का मतलब ये हो गया। उसके अलावा जो पूछेगा वो भी देखते हैं। तो बायोगैस जो है मुख्य रूप से बनी होती है, तो बायोगैस जो है H2S, carbon dioxide और मीथेन से बनी होती है। तो देखते हैं इसमें बायोगैस जो है वो किससे किससे बनी होती है, मीथेन से, कार्बन डाइऑक्साइड से और H2S से। तो यानी कि मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और H2S gas से। तो आपका जो है ये थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। दिए गए फ्लो चार्ट में ए क्या प्रदर्शित करता है, तो ए देखिए ऊपर की तरफ है आपका, ए जो है यहाँ पर है। तो ए क्या है, तो ए जो है यहाँ पर जो है ये मैथेजोनिक जीवाणु है। मैथोजेनिक जीवाणु के बिना जो है बायोगैस नहीं बन सकती, तो ए जो है आपका मैथोजेनिक जीवाणु है।
बी क्या है इसमें, बी आपको बताना है। ए के नीचे बी है, ये वाला जो एरिया है जो आपको दिखाई दे रहा है बॉक्स में, ये बी है। बी जो है ये क्या है तो आपको बताना है। तो बी जो है इस फ्लो चार्ट में बी जो है ये कार्बनिक अम्ल है, ऑर्गेनिक एसिड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका ऑर्गेनिक एसिड यानी कि थर्ड ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। इसमें क्या पूछा गया आपसे, सी का कार्य क्या है। सी का कार्य क्या है, यहाँ पे देखिए सी नीचे की तरफ है, ये रहा सी, इसका कार्य क्या है आपको बताना है। तो सी का जो कार्य है हम यहाँ ऑप्शंस देखते हैं। सी जो है जटिल कार्बनिक यौगिकों का जो है अवायु पचन करता है, anaerobic digestion of complex organic compounds. अवायु, यहाँ पे जहाँ पे आपको यहाँ पे अनएरोबिक मतलब जहाँ पे श्वसन का मतलब ऑक्सीजन की पूर्ति ढंग के नहीं हो पाती है तो वो अनएरोबिक हो जाता है या अवायुक हो जाता है। तो जटिल कार्बनिक यौगिक जो है वो वहाँ पे पचित हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, घटित हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो है आपका ये आंसर हो जाएगा सेकंड वाला। इसके अलावा इस क्वेश्चन पेपर में कुछ नहीं है। तो आप पीडीएफ अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो आप व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं पीडीएफ प्राप्ति के लिए, आंसर पीडीएफ के लिए। और इसके क्वेश्चन पीडीएफ को हमने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है, चेक कर लीजिएगा। प्लेलिस्ट जरूर चेक करिए, उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा, सॉल्यूशन भी मिलेगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, मॉडल पेपर्स पिछले साल के सारे मिल जाएंगे। तो सारे के सारे चीज़ें आपको एक ही जगह में मिल जाएंगी। और व्हाट्सएप पे आप संपर्क कर सकते हैं इसके पीडीएफ के लिए 8469022568 आंसर पीडीएफ, ओनली मैसेज आप कर सकते हैं इसमें आंसर पीडीएफ के लिए। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपने सॉल्यूशंस को समझ लिया होगा और बेहतरीन तैयारी के लिए इन क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से समझें, लिखें, उतारें और याद करें, बेहतरीन तरीके से समझें। Thank you very much, have a good day.